पिछले एपिसोड में Electrolux भी अपने पाउर का यूज करने लगा था और Death Messenger से कहा था कि मैं तो पहले से ही Death God हूँ इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि Death Messenger अब इसके पाउर के सामने कुछ नहीं कर पा रहा होता और इसके सभी लोग भी इसके कंट्रोल से बाहर हो गए होते हैं तभी इसी भी शम देखते हैं कि Electrolux ने अपना पाउर यूहाव को दे दिया होता है और फिर उससे कहता है कि मैं तुम्हें बदला लेने के लिए एक चांस दूँगा जिसके बाद हम देखते हैं कि यूहाव इस पाउर से डेथ मेंसंजर के लोगों को कंट्रोल करने लगता है और अब उसके लोग उसके उपर ही अटेक करना ही स्टार्ट कर देते हैं तब इसे देखी लेक्रोलक्स कहने लगता है ऐसा लगता है कि मेरे दिल में एक बहुत बड़ी नफरत थी लेकिन अब आप उरी तरह से सांथ हो गई है इसके अलाबा वो उससे कहता है कि जब तुम्हारे दिल के अंदर से सारी नफ्रत खतम हो जाएगी तब उसके बाद उसमें के ओल हैपिनेस और काइनेस रहेगा और अगर तुम ऐसा करने में काम्याब हो गए तो मैं तुम्हारा थर्ड मार्सल सोल बनने के लिए रेडी हो जा जिसके बार ट्यार्मेंग यूहाउस से कहता है कि सायद वह भी पहले तुम्हारे जैसा कोई इनसान ही होगा लेकिन असल में उसके पास में बहुत ही पावरफुल एबलिटी है इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि उसका सामना किसी बहुत पावरफुल एनिमी से हुआ होगा जिसने कि उसे हरा कर मार दिया होगा लेकिन फिर भी किसी तरह से उसके spiritual consciousness का एक हिसा वहां से बच गया होगा तबी बिंग बिंग कहने लगती है कि यह लाओ का ताकत का पता उसके लेबल से ही पता चलता है लेकिन इसी के साथ ऐसा लगता है कि उसने किसी बहुत बड़े ट तरह से impossible है क्योंकि अभी उसने जो magic mention किया था वो ability साथ उसके plan से belong करती है अब इतनी बात कहने के बाद वो यू हाओ से कहती है कि वह जैसे ही बहुत ज़्यादा powerful हो जाएगा तुम उससे इसके बारे में सीख सकते हूँ तब इस पर यू हाओ कहता है कि यू लाओ के power ने इतने असानी से हरा दिया तब इस पर binging कहती है कि यू लाओ और वो evil soul master बिल्कुल भी same level में नहीं है इसलिए ऐसा लगता है कि यू लाओ नेचर के returning level में पहुँच गया है जिसके बाद ट्यानमें कहने लगता है कि ऐसे level में पहुँचने के बाद तुमें केवल अपने practice क उपर ध्यान देना होता है और इस तरह से तुम धीरे धीरे और भी ज़्यदा पाउरफुल होते जाओगे तब इसकी बात सुनकर यूहाओ भी कहता है कि मैं भी इसके बारे में समझ गया लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि यूहाओ को बचाने के लिए मास्टर सुवा के बारे में देखते हैं इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि इनके कुछ साथ ही इसमें बहुत बुरे तरीके से इंजर्ड हो गये होते हैं जहाँ पर लुओ चेंजी फैंक से कहती है कि तुम इसके लिए मुझे माफ कर देना क्योंकि मुझे बड़ा वाला आइस प पंक तुरंट उसके पास में आकर उसके बारे में पुछने लगता है इसके बाद मास्टर सुवान भी उदास होते हुए टीचर जामा से पूछते हैं कि यहां की सिच्वेशन कैसी है जिस पर टीचर जामा इमोसनल होते हुए कहती है कि हाउस वान ने बाकी लोगों को बच और इसके अलाबा सीसी भी इसमें थोड़ी बहुत जखमी हो गई है लेकिन इसी के साथ वो इन से कहती है कि हमें इनके पौईजन वाले घाओ का सही समय पर इलाज करना होगा जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में जानकर मास्टर सुवान को काफी गुसा आ रहा थ फिर टीचर जामा कहती है कि वैसे तो सियाओ टाव और बाकी लोग पौईजन से बच गए हैं लेकिन फिर भी सौक के बज़ास से उनके इंटरनल औरगन में कुछ प्रबलम आ गई होगी इसी बज़ास से अब इनको रिकवर होने में कम से कम एक महिने का टाइम लगेगा औ और इतनी बात कहने के बाद वो पूछती है कि डेथ मेसेंजर का किया हुआ तब इस पर मास्टर सुवान कहते है कि यू हाउ ने अपने मेंटल सोक का यूज करके उसके उपर अटैक किया है और फिर इसके बैक फायर के बचस से उसके बाड़ी के चितरे हो गए हैं जिसके आदम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर ठीचर जामा भी इस पाद से खुस हो जाती है और कहती है कि हमने कम से कम इस तरह से हाउस वान का बदला तो ले लिया तब ही काई तो कहने लगता है कि मैंने बॉम के बारे में बहुत ही अच्छे से चेक किया जिसमें की बहुत ह खतरनाक पोईजन से सीड हैं लेकिन असल में एक सोल गाइड एलमेंटल बम को बनाने के लिए मार्सल सोल पोईजन और और को एक साथ में कमपोज किया जाता है जिसके बज़ा से इसका प्रोसेस बहुत ही कॉंप्लेक्स है और यहां तक कि हमारा सोल गाइड ब्रांच भी इसे इतने असानी से नहीं बना सकता तब इसके बारे में सुनकर मास्टर सुवान कहते हैं कि अगर ऐसी बात है तो इसका मतलब है कि इसका मास्ट प्रोड़क्शन के वल सन्मून एमपायर ही कर सकता है यह कहने लगता है कि सन्मुन इंपार और स्टारलू एमपार के बीच में कोई न कोई प्रब्लम होती रहती है ह। इसलिए ऐसा खता है कि इविल शौल मास्टर की आर्मी स्टार्लू आर्मी के नजदीक में ही चुपी रहती है और इसके बज़ा से उनके दूसरे intention के बारे में समझपाना भी काफी मुश्किल है तब इस पर master swan कहते हैं कि अब हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे क्योंकि मैं सबसे पाले यांग मो जी फेंग और सी सी को यहां से treatment देने के लिए अपने साथ में वापस ले जा रहा हूं जिसके बारे में सुनकर टीचर जामा उन से पूछती है कि क्या आप सच में वापस जा रहे हैं तब इस पर मास्टर सुवान कहते है कि यहाँ पर जो भी वाउस की पूरी जिमेदारी मेरी है इसके अलाबा अब कमपर्टिसन के लिए अकेडमी से नए प्लेयर को भेजने में भी काफी लेट हो गई है इसलिए मैं चाहता हूँ कि सबसे पाले तुम्हें वहाँ पर जाना होगा और इसके अलाबा वहाँ पर तुम्हें किसी भी तरह से तब तक टिकना होगा जब तक किसी आउटाओ और बाकी लोग अपने इंजरी से पुरी तरह से रिकपर नहीं हो जाते अब इतनी बात कहने के बाद मास्टर सुवानिन से कहते हैं कि अब इसकूल की इज़त तुम्हारे हाथों में है जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर वे सभी भी इसके लिए पूरी तरह से रेडी हो गए थे और अब मास्टर सुवान यहां से इंजर्ड हो चुके इस स्टूइडन को अपने साथ लेकर स्कूल में वापस आ जाते हैं लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि मास्टर सुवान यहां से कहते हैं कि इसपर वहां पर क्या हुआ लेकिन असल में आज ऐसे पहली बार नहीं हुआ है जब मैं इस टीम को लीड कर रहा था इसलिए मैंने अब सूपरवाईजरी टीम से रिजाइन करने का डिसाइड कर लिया है और इस तरह से मैं पोसाइडन पवेलियन से निकलना चाहता हूँ लेकिन इसके बारे में सुनते ही सभी पूरी तरह से हैरान हो गए थे और मास्टर यान उन से कहता है कि याखिर कर आप ऐसा कैसे कर सकते हैं च्योंकि वैसे भी तो गलती हर किसी से होती है और इसके अलाबा इस पर जो हुआ है उसके फिछे बहुत सारे फैक्टर्स भी हैं च्योंकि इविल सूल मास्टर के पास में बहुत सारे प्लान थे अबी नहीं हूँ लेकिन इस पर मास्टर लिन उनसे कहती है कि आपको इसके बारे में इतना परिसान होने की ज़रुवत नहीं है च्योंकि वैसे भी तो हमने यहाँ पर एक साथ में मिलकर बहुत सारा काम किया है तब इस पर मास्टर सुवान कहते है कि मैं सबसे पहले हाउस वान के फैमली के पास में जाना चाहता हूँ ताकि इस तरह से मैं उनके ग्रीफ को रिजॉल्ब कर सकूँ लेकिन तब ही इसी वक्त हम देखते है कि मास्टर मूला उनको इस तरह से यहाँ से जाने से रोक देते है जिस पर मास्टर सुवान उन से कहते हैं कि मैं अब सच में यहाँ पर नहीं रुखना चाहता तब इस पर मास्टर मूला उन से कहते हैं कि मैंने तुम्हें वापस आने के लिए कहा जिसके बाद हम देखते हैं कि अब इनकी ऐसी बात सुनकर मास्टर सुवान फिर से वापस आ जाते हैं और फिर मास्टर मूलाव मास्टर लिन्ग से कहते हैं कि जैसे इस रेक अकेडमी का गे मोबर हो जाएगा तब उसके बाद तुम सन्मून रॉयल सुल इंजिनियर अकेडमी के पास में एक्सेंज अपली के सन का लेटर भेज देना क्योंकि हम अपने सुल गाइड अकेडमी के इस स्टूडेंट को अहां पर इस्टडी करने के लिए भेजना चाहते हैं तब इसके बारे में सुनते ही मास्टर लिन कहने लगती है कि क्या वे लोग इस पाद से अग्री हो जाएंगे जिस पर मास्टर मूला उसे कहते है कि तुम इसके बारे में चिंता ना करो क्योंकि हम इसके बारे में बहुत पाले से ही सुच रहे थे इसलिए मैं अब चाहता हूँ कि हमारे स्टुडेंट महाँ पर उनके साथ मैं इस्टडी करने के लिए जाएंगे ताकि इस तरह से हम उनको बता सके कि मैनलेंड के मोस्ट एडवांस सोल मास्टर एकडमी को रिपरजेंट करने का मतलब क्या होता है जिसके बाद हम देखते हैं कि मास्टर लिन भी अब इसके लिए मान गई थी और मास्टर मुलाओ से कहते हैं कि तुम इसके बारे में अच्छे से नेगोसियेट कर लेना क्योंकि मैं किसी भी तरह से पांच साल में वुहुन एकडमी और सोल गाइड एकडमी को एक साथ में इंटिग्रेट करना चाहता हूँ तब इसके बारे में सुनकर मास्टर यान कहता है कि क्या सच में इसकी इतनी जल्दी है क्योंकि भले ही सोल गाई टेकनोलीजी का डेवलेप्मेंट बहुत ही फास्ट है लेकिन फिर भी जब एक सोल मास्टर सोल सेंट के लेवल में पहुँच जाता है तब उसके बाद कोई भी हमारे सोल मास्टर की बराबरी नहीं कर सकता तब इस पर मास्टर मुलाओ कहने लगते हैं कि मैं अभी कुछ समय पहले ही सन्मून एंपायर में गया था जहां पर कि मैंने हैरान कर देने वारी बहुत सारी चीजे देखी इसलिए सन्मून एंपायर में सोल गाई टेकनोलीजी का डेवलेप्मेंट हमारी इमेजिनेसन से भी काफी आगे है और इसके अलावा मैंने तो वहाँ पर इतने बड़े सोल गाईड को देखा जिसे की कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे लोगों की जरूरत परती है और इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि वह चीज मुझे डराने के लिए काफी है जिसके बाद इसके बारे में सुनकर वे सभी भी पूरी तरह से हैरान हो गए थे और फिर मास्टर यानुन से कहता है कि आप तो पहले से ही लेबल 99 में हैं लेकिन क्या इसके बाद भी वो सोल गाईड इतना पाउरफूल है कि उसने आपको भी डरा दिया जिस पर मास्टर मुलाव कहते हैं कि वह सच में बहुत ज़्यादा खतरनाक है और अब तो सन्मुनेंपार के सिच्वेशन को देख ऐसा लगता है कि वह तो अकेले ही काफी हैं अब इतनी बात कहने के बाद वो इनसे कहते हैं कि अगर यहां पर कोई बहुत बड़ी बैटरी स्टार्ट हो गई तो क्या तुमें लगता है कि इस रेक एकेडमी इसमें सर्वाइब कर पाएगा वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यूहा और उसके सभी साथ ही स्टार्लो सिटी में आ गए थे जहां का नजारा देखने में सच में काफी अमेजिंग लग रहा होता है तभी इससे देख सियाओ कहाने लगती है कि यहा अब हम देखते हैं कि यहां के कमपर्टीशन को देखने के लिए यहां पर बहुत सारे लोग भी आये हुए थे तभी टीचर जामाईन सभी से होटल के कॉन्फरेंस रूम में आने के लिए कहती है क्योंकि वो गेम के स्टार्ट होने से पहले वो इनको इसके बारे में सब का जाएगा तब इस पर टीचर जामा कहती है कि अभी इसमें कुछ टाइम लगेगा जिसके बाद सियाओ कहती है कि हम तो यह भी नहीं जानते कि यह कमपर्टीशन किस तरह से होगा तब इस पर टीचर जामा इनसे कहती है कि प्रिलिमनेरी राउंड का पहला राउंड नॉक हमें नौकाउट रॉन को किसी तरह से सर्वाइब करना होगा क्योंकि हम सपोर्ट के आने से पहले किसी भी तरह से इसमें से एलिमिनेट नहीं हो सकते जिसके बाद टीचर जामाइन से कहती है कि हाँ तुमें ऐसा ही करना होगा लेकिन अब इसके बज़ा से हम देखते है कि इसके बारे में सुनकर वे सभी काफी परेसान हो गए थे जिसके बाद टीचर जामा इन से कहने लगती है कि क्या तुम इसके बारे में डर गए और क्या तुम भूल गए कि तुम सब इस रेक अकडमी के स्टूडेंट हो इसके बाद वो इनसे कहती है कि तुम्हारा एपनेंट असल में तुम से काफी विक है और इसके अलाबा यहाँ पर तो लेवल 4 वाले बहुत ही कम दिखाई देते हैं जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर इनका confidence बहुत ज़्यादा बढ़ गया था लेकिन वही सियाओ टाओ और बाकी लोग अभी भी काफी उदास होते हैं लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि तीचर जाओ टाओ याओ हैंग और लुोचेंच से अकेले में बात करती हैं जहां पर याओ हैं टीचर जाओ से कहता है कि क्या सच में उनको इतना confidence देने का कोई मतलब बनता है तब इस पर सियाओ टाओ कहती है कि टीचर जावा ने बिल्कुल सही किया क्योंकि इस तरह से उनका मोराल काफी हाई होगा जिसके बाद हम देखते हैं कि टीचर जावा इन से इनके रिकबर होने के टाइम के बारे में पुछने लगती है और फिर इनसे कहती है कि मुझे तो recover होने में 10 दिन का time लगेगा इसके अलावा सियाओ टाओ को 15 दिन और जबकि याओ हैं को recover होने में 17 दिन का time लगेगा अब इतनी बात कहने के बाद वो कहती है कि तुम उनसे इसके बारे में reveal मत करना कि यहाँ पर कोई भी support नहीं आने वाला क्योंकि हमें किसी भी तरह से victory के लिए confidence को बढ़ाना है वहीं उदर सियाओ यू हाउस से पूछती है कि क्या teacher जावा ने जो कहा वा सही है लेकिन अब इस पर यू हाउ और वां कहते हैं कि अब इस पाद से कोई भी फर्क नहीं पड़ता क्योंकि अगर हमें fight करना है तो कैसे भी करना है इसके बाद अगले दिन हम देखते हैं कि इस game को start करने का time आ गया था जिसे देखने के लिए यहाँ पर बहुत सारे लोग भी आये होते हैं और इसी के साथ वे सब भी इसके लिए काफी excited भी होते हैं वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एरिना में भी इस game को देखने के लिए बहुत सारे लोग आये होते हैं और अब वे सब भी इसके लिए पूरी तरह से excited हो गए थे जिसके बाद हम देखते हैं कि यहां का king भी अभी इस game को start करने के लिए यहां पर आ गया था और इनसे कहने लगता है कि यहां पर जो continental soul fighting competition होने बाला है वो असल में हमारे डलाव continent soul master के लिए बहुत बड़ा event है और इस पार तो यह game हमारे star loo empire में होने बाला है इसके अलाबा हम देखते हैं कि वो यहां पर game के लिए आई हुए अलग-अलग academy के टीम के बारे में भी बात करता है और कहता है मैं उमीद करता हूँ कि तुम इसमें अगले मन तक compete करोगे जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर सभी लोग भी काफी excited हो गए थे और अब इस तरह से यहां पर continental soul fighting competition स्टार्ट हो जाता है लेकिन तभी इसी बीचम देखते हैं कि यहां एरिना उपर से बंद हो जाता है और अब इस तरह से इस competition की host और referee भी यहां पर आ जाती है जिसके बाद हमें पता चलता है कि इसमें participate करने के लिए total 133 player यहां पर आए हुए है और फिर इसके बाद वो referee इन को इस competition के बारे में बताते हुए कहती है कि इससे तीन राउन में divide किया गया है जिसमें से पहला राउंड नॉकाउट राउंड होगा इसी तरह से दूसरा राउंड रोबिन राउंड और फिर आखिर में इसका final राउंड होगा इसके बाद हम देखते हैं कि अब यहाँ पर नॉकाउट राउंड को इस्टार्ट करने का टाइम आ गया था जिसके बाद हम पता चलता है कि स्रेक अकेडमी का पहला मैच टियानिंग एडवांस सोल मास्टर अकेडमी के टीम के साथ में होगा लेकिन इसी के साथ वो इन से बताती है कि पिछले हजार सालों से इसका चैंपियन स्रेक इसकुल बनता आ रहा है जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर सभी लोग भी स्रेक अकेडमी को चीर्स करने लगे थे लेकिन वहीं अब दर दूसरी वाली टीम इस रेक अकेडमी के टीम का सामना करने के लिए पूरी तरह से रेडी हो गई होती है और इनका लीडर कहने लगता है कि इस पार उनका आखरी टाइम होगा जब यहां की ओडियन स्रेक अकेडमी को चीर्स करेगी लेकिन कि आपको भी लगता है कि यूहां के टीम को हरा पाना इतना आसान बात है इसके बारे में आप कोमेंट करके जरूर बताना और अगर आप भी इनके मैच को देखने के लिए एक्साइटेड हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना